खेलो गाइस कैसे है आयोगा बच्छी होंगे तो हमेशा की तरह मैंए एक content और लेकर क्या हूं आपके लिए तो आज का जो हमारा content वू है UMT टूल के उपर UMT PRO के उपर वह हमारा update है चुकि Qualcomm के क्वालकम सीपी के उपर हमारा अपडेट है तो चलिए हम इस अपडेट को आपको बताते हैं वीडियो को लाश्ट दिन तेक आप जरूर देखेगा अगर आप वीडियो में आप हमारे चैनल में नए है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दबा लिए जैसे हमारे नए नियोड़ फिल्सतन आपको मिलते रहेंगे तो आज का छो कंटेंट है Mulletbasal के ऊपडेट के अप्डेट्स के उस आपडेट्स के ऊपर है कैसे उसको में में क्या कै तो पहला हम कवर करने वाले है आपको UMT कैसे इसका setup डाउनलोड करें फिर उसके बाद हम उसको कैसे इंस्टॉल करें फिर उसके बाद उसके अपटेट्स के बारे में और थोड़ा सा हाइलाइट कि उसको कैसे यूज करते हैं तो चली वीडियो को फटा फर स्टार्ट करते है सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो हमारे याप यूम्टी टूल है तो देखिए हमने डाउनलोड करने के लिए सिंपल सा यहां पर आपको किया है यह देखिए UMT का जो क्यूसीफार है 7.4 आपको मैं थोड़ा सा और बैक करके दिखाता हूँ आपको UMT सपोर् कर सकते हो अगर आपको UMT है तो आप UMT का सपोर्ट 2.0 डाउनलोड कर लें इसके बाद आप इंस्टॉल में आ रहे हैं इस्टॉल में आने बाद आप देख सकते हैं पर जो हमारा अपडेट आया हुआ है यह 7.4 जो कि आज ही अपडेट आया हुआ है साथ नमंबर को यह हमा सब्सक्राइब करता है तो हमने डाउनलोड कर लिया है अब इसे में डैवल क्लिक करके इसको करने वाले हैं इंस्टॉल करने वाले हैं तो चलिए वीडियो को हम फटाफट करते रहते हैं तो अब इसको थोड़ा सा मिन्वाइस कर देते हैं इसको कर देते हैं उसके बाद हम इसके UMT के अपडेट के बारे में खोड़ा देख लेते हैं, यहां पर कैसे है हमारा है, तो चलिए यहां पर फिलाली हमारा हो रहा है, next कर देते हैं, यह हम कर रहे हैं, setup को install, तो यहां पर आपको सारा procedure में वीडियो में कभर करता हूँ, सब कुछ A to Z की कैसे आप उसको use कर सकते हैं, कैसे उसमें क्या update आया है, कैसे उसको install करना है, कैसे download करना है, यह सारा वीडियो में मैं cover करता हूँ, तो यह हमारा install हो रहा है, चलिए, अब हमारा जो यह update आया हुआ है, रेसेंटली यहां पर अभी आपको साथ इस post में ना दिखाए दे रहा हूँ, क्योंकि आज का ही update है, तो 7.3 का update यह दिखा रहा है, बाकि यहां पर 7.4 आ गया है, तो suddenly यह भी update होने में साथ थोड़ा सा इनको time लग जाए, बाकि मैं आपको खोल के ही दिखा देता हूँ, सारी चीजे, चलिए, तो अभी फटाज से यह open हो जाएगा, और फिर आपको देखाते हैं कि यहां पर निया update यहां भी क्या है, तो चलिए, कर देते हैं, और यह इसको आप एक बार repair कर दें, तो guys, चलिए भी देखते हैं कि इसमें हमारा जो क्या-क्या, इसमें हमारा देखने को मिल जाता है, यह सारी चीज हम यहां पर इस वीडियो में कभर करने वाले हैं, थोड़ा सा time लगेगा, यह हमारा हो रहा है repair, अब इसको complete हो जाएगा, यह हमारा repair हो चुका, अब इसमें कर देंगे close, इसे कर देना है next, और हम कर देंगे run, अब हमारा जो यह update है, yes कर देना है, तो इससे हमारा यह setup खुल जाएगा, यूम्टी का QCifier 7.4, तो अब इसके update में देखते हैं guys, कि इसमें हमारा क्या-क्या update हो रहा है, और क्या-क्या update हुआ है, चलिए, तो अभी यहाँ पर GSM forum में भी, अभी recently update नहीं हुआ है, हमारा update हो जाएगा, बहुत जल्द यूम्टी का setup update हो जाएगा guys, तो फिलाल अभी वहाँ पर update नहीं है, तो मैं यहाँ पर आपको post दिखा देता हूँ, तो यह देख सकते हैं, Qualcomm का 7.4, जैसे ही जो भी हमेशा नहीं update आता है, आपको इसके update के साथ जुड़े रहना है, जो कि Qualcomm CPU के लिए बहुत ही better tool है, तो अचलिए, इसके हम interface की बात कर लेते हैं, कैसे मैंने इसको download किया, कैसे इसको install किया, अब इसमें क्या-क्या नया features यहाँ पर आया हुए है, तो यह उसके updates के बारे में हैं, सारी चीजे guys, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, बाकि आपको सारे interface के बारे में इसको पता ही है, इसमें जो भी update होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो guys, यह तो हमारा जो पहला टाब है, यह flashing का टाब है, एनी कॉलकम CPU को आप यहाँ पर प्रोग्राम पर टिक करेंगे, आप फ्लाइस कर सकते हो, यह सारी चीजे तो हमने आप बताई हुई है, यहाँ पर आपको जो models है, यहाँ पर नए models कुछ आड हो जाते है, जैसे आप अपना जो भी यहाँ पर model है, तो देख सकते हैं, इतने सारे कॉलकम से related यहाँ पर models है, आपको यहाँ पर दिखाई देजाएगा guys, यहाँ पर क्याने से related उतने सारे models है, mm4 यह पुराने वाले यह हुप है इसके यहां बहुत आयोँ है यहां बहुत है यह अधो सब्सक्राइब है ईसनी हमुषर कर सकते हैं आप अधाने सब्सक्राइब हो पहले से ही यह सारे टैम और यहां पर जो भी इनों पिया हुआ है यहें आप फाइलों को सकते हैं मतलब फाइलों को रीड राइट कर सकते हैं यहां पर यहां पर फाइल को आप यहां से स्टूल के माद्यम से भी स्ट्रैक कर सकते हो और बाकी चीज़े यहां पर अगर हम बात करें सारी चीज़े तो यहां पर आपको यहां पर फ्लेस करना है है कि एक उप्सन मिल जाता है सारी चीज़ें आपको यहां पर देखने क्वची बात करते हैं वillarट करते हैं तहींั आपको देखने को मिल जाएगे मतलब इतने सारे मॉडल्स आप उसकी अन्लॉकिंग और आपको अच्छा लगा है तो मैंने जब इसको डाउंडोड किया था यूम्टी सपोर्ट हमें कोलना है यूम्टी सपोर्ट कोलने के बाद यूम्टी के ऑफिसियल साइड में सायद इसक पर ही इन्हों नहीं ले गया तो यहां पर 7.3 है बेसीकली और चली एक षबार यहां पर जाते ओफिस साइड पर जाते तो यह यह देखने को मिल जाता है कि हमारा सब्सक्राइब साथ है यहां पर हमें सब कुछ देखने को मिल जाता है या अगर है यहां दाउलोड की बात करें तो डाउलोड में आपको Firmware मिल जाता है Google Drive Updates, contractor formware यह सारी चीज्मे में आपको हैं civil Site बारे में हैं साथ हैं यह भाकी बहुत अच्छा है यहाँ जैसे आप करो Halloween यह आपका डाउनलूट का एक साइड है जो कि आपको आए से खुल जाएगा तो यह सपोर्ट है इसमें आपको बहुत सारी चीजे मिल जाती है आप इसको यूज कर सकते हैं बाकि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो कि इसमें अपडेट क्या है सारी चीजे हैं तो वीडि